बहुत धन्यवाद। अगली प्रतिभागी हैं अनु शर्मा, हरियाणा से, जो महात्मा गांधी के विचारों पर प्रकाश डालेंगी। एक और प्रतिभागी हैं जो स्कूली और शिक्षा साक्षरता विभाग से आई हैं। बोलें।
नमो देव्यै महादेव्यै शिवाय शततमं नमः। नमो प्रकृत्यै भद्राय नियताः प्रणतास्मताम्। अर्थात देवी, महादेवी प्रकृति माता और भद्रा को प्रणाम है। और प्रणाम है ऐसी धरती को जिसने गंगा माता के वरदानी पांच फुट दो इंच के महामानव लाल बहादुर शास्त्री को जन्म दिया। नमस्कार, मैं परिधि शर्मा, काशी हिंदू विश्वविद्यालय एवं छत्तीसगढ़ से आप सभी के समक्ष लाल बहादुर शास्त्री के जीवन पर प्रकाश डालना चाहूंगी। तिलक जी का जीवन, तिलक जी का भाषण सुनने से जिस व्यक्ति, तिलक जी का भाषण सुनने के लिए कर्ज लेना जिस व्यक्ति के जीवन की पहली देशभक्ति की घटना थी। गंगा जी को पार करते हुए स्कूल जाना, 16 वर्ष की आयु में असहयोग आंदोलन के प्रभाव में पढ़ाई छोड़ना से लेकर के देश विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र के प्रधानमंत्री की यह यात्रा शाश्वत हमें मार्गदर्शन करती रहेगी। शास्त्री जी का हृदय सागर की तरह गंभीर था, गंगा माता की तरह पवित्र था तो यमुना की तरह निर्मल था। शास्त्री जी भारत के ऐसे प्रधानमंत्री हुए जिन्होंने अपने केवल 18 महीनों के कार्यकाल में दो प्रमुख मोर्चों अर्थात सरहद एवं खाद्यान्न पर लड़ाई लड़ी। सन 1965 में उन्होंने युद्ध, सन 1965 में चीन से मिली हार को उन्होंने छोड़ते हुए जीत का सेहरा पहना करके देश को आत्मग्लानि से मुक्त किया, तो वहीं दूसरी ओर देश में खाद्यान्न हो रही कमी से लोगों से आह्वान कर कि वे एक वक्त का उपवास रखें, जन नेता का उन्होंने परिचय दिया। गांव उर्वा से निकले ना, नारे कि जय जवान जय किसान ने आगे चलकर हरित क्रांति एवं दुग्ध क्रांति की नींव रखी। परंतु फिर भी देश के प्रधानमंत्री के रूप में भी उनके पास निजी कार का ना होना, रूसी राष्ट्रपति के दिए हुए उपहार को किसी और को दे देना, तो उपवास में अपने बच्चों को भूखा रखना, उनके मर्यादा की मिसालें कायम करता है। लाल बहादुर शास्त्री जी जनभाषा में जनसंवाद करना जानते थे। वे कह, वे सूत का एक एक कतरा समेटते हुए कहते हैं कि इसे बनाने में बहुत मेहनत लगी है और इसका एक एक सूत काम आना चाहिए। वे नेहरू जी की से प्रिय थे तो लाला लाजपत जी से भी उनका प्रेम था। और ऐसे महात्मा की जब मृत्यु हो जाती है तो पूरा देश झकझोर जाता है। हाय रे हाय रे मोला सुना लागिना, शास्त्री बिना भारत मोला सुना लागना, शास्त्री बिना भारत मोला सुना लागना। जब उनकी मृत्यु पर पाकिस्तान के राष्ट्रपति की उपस्थिति पर सीपी श्रीवास्तव लिखते हुए कहते हैं कि भारतीय इतिहास में या पूरे विश्व के इतिहास में किसी शत्रु की के दाह संस्कार पर उपस्थित होना दुर्लभ माना जाता है, परंतु शास्त्री जी अपने जीवन में, अपने जीवन की विरासत में घर या जमीन नहीं अपितु नैतिक मूल्य एवं आदर्श छोड़कर गए, जिसे हम युवाओं को सहेजना है। और अंत में इन पंक्तियों से अपनी वाणी को विराम देती हूँ कि कण कण में सौंधी सौंधी खुशबू रहे, जन जन में राष्ट्रभक्ति हो। कण कण में सौंधी सौंधी खुशबू रहे, जन जन में राष्ट्रभक्ति हो। प्रत्येक युवा लाल बहादुर शास्त्री बने, माँ भारती तेरा वैभव बना रहे, माँ भारती तेरा वैभव बना रहे। जय हिंद, जय भारत, जय विवेकानंद। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं निवेदन करना चाहूँगी लोकसभा।